हेलो जी, सुबह की राम राम सबको और आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं, मस्त हैं। तो जी स्वागत है आपका फिर से और सुबह का टाइम है ये अर्ली मॉर्निंग, पौने पाँच के करीब टाइम हो रहा है। तो जी उठ गई हूँ मैं और सबसे पहले तो यही होता है दिन की शुरुआत अपनी। जिसको भी आप मानते हो उसका नाम जपो, भगवान राम अल्लाह का नाम दर जपो, शुक्राना करो उसका। तो जी इधर उठ के आ गई थी मैं। सबसे पहले मैंने पिया है पानी। पानी पी रही हूँ तो सुबह सुबह पीती हूँ पानी और अच्छा भी होता है पानी पीना सुबह ही सुबह। तो जी देखो ये कपड़े हैं जो रात को हम ऊपर लेटे थे वैसे, पर कोई कोई बूंदाबांदी सी आ गई थी, ज़्यादा तो आई थी नहीं, तो कोई कोई आई थी। तो फिर एकदम से नीचे भाग गए थे क्योंकि दो दिन सॉरी दो बार ऐसी आई बारिश एकदम से, बिल्कुल बहुत तेज़ तेज़, बिल्कुल सामान वामान <laughs> हटाने का भी मौका नहीं दिया, कपड़े भी एकदम से गिल्ले ही हो जाते थे। तो इस वजह से थोड़ी थोड़ी आ रही थी, मतलब कोई कोई बूंदें आ रही थी, तो इस वजह से सबसे पहले, क्योंकि बच्चे होते हैं साथ में, अकेला हो तो एकदम उठ के कपड़े इकट्ठे करके उठा ले, क्योंकि उनको उठाने में भी टाइम लगता है। तो इस वजह से हम जब <laughs> लगनी शुरू हुई मच्छरदानी में कोई एकदम एकदम से आँख खुल गई तो बस फिर एकदम से नीचे आ गए थे हम। और कपड़े ये मैंने शाम के टाइम धोए थे तो गीले ही पड़े हैं। बारह बजे के करीब आए थे हम नीचे, तो ये मैंने ऐसे ही तखत पे कुछ खाट पे भी रख दिए थे, कुछ बिखरा दिए थे तखत पे। तो जी अभी दूध निकाल रही हूँ मैं, सबसे पहले इसका निकाल रही हूँ बड़े वाली गाय का, और फिर उसका निकाल लूँगी। तो अंधेरा हो रहा है, काफ़ी अंधेरा हो रहा है, लाइट ऑन है वैसे तो, पर लाइट का कोई इफ़ेक्ट है नहीं, मतलब हल्का फुल्का सा है, ज़्यादा अच्छा सा नहीं है प्रकाश। तो जी बस निकाल लिया है इसका दूध और फिर इसका निकाल लूँगी बड़े वाली का। तो मैंने दोनों का निकाल लिया है दूध और देखो थोड़ा थोड़ा चांदना होने लगा है अब, क्योंकि दूध निकालने में भी काफ़ी टाइम लग जाता है। छोटे वाली का, बड़े वाले का जल्दी निकल जाता है, छोटे वाले का फिर उसको बछिया को छोड़ दो तो काफ़ी टाइम लग जाता है, उसको चुंगाना पड़ता है। तो जैसे दोनों का दूध निकल गया, अब बाँध देते हैं इसको बछिया को। और फिर मैं लगा रही हूँ यहाँ इधर झाड़ू, उधर से लगा के आ गई उस साइड से। और यहाँ पे जैसे रात को वो बनती है ना छोटे वाली बछिया, तो थोड़ा सा घास डाल देते हैं जिससे वो लारे लगे रहते हैं, घास खाने लगी है अब वैसे तो। तो उसको झाड़ू लगा के उधर से, तो इसमें रेड़े में भर लिया था इन्होंने गोबर, तो उसमें करके इसको उठा दूँगी मैं कुबाड़े को यहाँ से। और ये है जो सब गाय माता को दे देते हैं, इसके लिए राशन पिसवाया हुआ, तो उसको रख दिया मैंने तसले में, वो खा लेगी।
और बस सुबह ही सुबह तो होता ही है, देखो जब उठो तो नॉन स्टॉप लगे रहो लगे रहो तो होता ही है। बैलगाड़ी नहीं, सुबह तो उठते ही रेलगाड़ी बन जाती है बिल्कुल, क्योंकि काम ही इतना होता है, उधर बच्चों का होता है, लंच वंच बनाना, पैक करना, उनको तैयार करना। तो जी कपड़े मैंने इधर रख दिए साइड में, क्योंकि अभी ऊपर तो फैला नहीं सकते, अभी सुबह ही सुबह इतना टाइम नहीं होता कि टाइम कपड़े फैलाने में भी काफ़ी टाइम लगेगा। तो मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया था पहले ही, क्योंकि गोबर वोबर कर देते हैं तो फूल जाता है वो, तो फिर इजीली इससे जो रड़का है ये इससे उतर जाता है। इसको रोज़ धोना होता है, सुबह को सुबह ही धोते हैं उठते ही, और फिर एक बार बाद में धोते हैं जब गाय को नहलाते हैं। तो होता ही है सुबह सुबह जैसे उठ जाते हैं, उठने का थोड़ा सा <laughs> आलकस होता है कि मतलब होता ही है, सुबह को बहुत अच्छी नींद आती है, मन नहीं करता उठने का, पर काम तो करना होता है। जैसे हम जल्दी उठ जाते हैं ना एक बार, तो फिर वो मतलब काम करने में शांत सा माहौल होता है बिल्कुल, फटाफट फटाफट काम निमट जाता है ऐसे ही जल्दी। तो फर्श वर्श इधर आ गई हूँ अब मैं चौंकी धोने के लिए, तो सारा धुलता है, फर्श भी धुलता है, चौंकी भी धुलती है सुबह ही। और बस ये अभी मम्मी और नहीं आए हैं, बोल रहे थे वैसे सुबह जल्दी आ जाएंगे, पर अभी तक नहीं आए हैं, क्योंकि मुजफ्फरनगर से थोड़ा हटके है तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है। तो जी इधर मैं आई हूँ इनको उठाने के लिए, छः बजे उठा देती हूँ मैं, कई बार पहले भी, क्योंकि <laughs> होता है बच्चों का, उठाते हैं तो उठते नहीं है, थोड़ा ही कि एकदम से उठ जाएंगे ये, तो उनको भी आलकस चढ़ा होता है। तो मैं इनको आवाज़ लगा के उठा के जा रही हूँ अभी, पर उठने वाले लगने गया मुझे। और ये देखो दूध जो बड़े वाले गाय का था उसमें मैंने इसे कर दिया, और ये छोटे वाले का है जो मैं दिखा रही हूँ अभी। तो अभी आ गई हूँ मैं किचन में, उनको बोल बाल के कि उठ जाओ, तो अभी उन्होंने कोई रिस्पॉन्स दिया नहीं है, अभी तो दो <laughs> चार बार उठाना पड़ेगा तब जाके उठेंगे। पौने छः बजे से उठाना शुरू करते हैं, तब जाके कहीं छः बजे उठते हैं वे। तो इधर मैं रात के बर्तन इधर रख रही हूँ, और जो रात के होते हैं जैसे पानी वानी रखते हैं रात को पानी पीने के लिए, वैसे तो मैं रात का एक भी बर्तन नहीं छोड़ती, कभी हो जाता है ऐसे कभी कभार, वरना अधिकतर कहते हैं कि रात को बर्तन नहीं छोड़ने चाहिए जूठे, तो रात को मैं सारे बर्तन रात को ही साफ़ करके रखती हूँ। तो जी बस इधर आ गई हूँ मैं ऊपर, और देखो अभी सूर्य देवता तो ही नहीं खैर प्रकट, अभी मौसम बढ़िया हो रहा है बिल्कुल। तो मैं आ गई हूँ ऊपर नहाने के लिए, और नहा के ये देखो ये भी उठ गई दोनों, <laughs> हल्का चढ़ रहा है। तो इधर मैं ये दूध रख रही हूँ, दूध पकाते हैं, चाय बीस पे पका लेते हैं चूल्हे पे। तो फ़िलहाल तो मैं दूध ही बनाऊंगी क्योंकि चाय पीने वाला भी है नहीं, बच्चे जाते हैं दूध पी के, चाय पीने वाले इनके लिए भी दूध ही बनता है। तो मैं, मम्मी और पापा जी पीते हैं सुबह सुबह चाय, तो मेरा तो अभी टाइम नहीं है पीने का, और अभी टाइम है भी नहीं इतना, मतलब सुबह सुबह चाय पीने बैठ जाओ।
अभी तो सवा छः के करीब हो रहे हैं तो मैंने इनको दे दिया है ये ब्रश करने के लिए। <laughs> आरू तो काफ़ी टाइम लगाती है, सोचती रहती है। और ये बना दिया था मैंने इनका ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में बनाए थे नमकीन जवे इनके लिए। बोल, आयु बोल रहा था, मैं पूछ लेती हूँ, जैसे कुछ अलग सा बनाती हूँ कि ये बना दूँ क्या? तो फिर आयु से पूछा था। तो आरू का खाना ऐसा ही है, ये तो कुछ भी इसका पसंद का भी बना दो, उसमें से भी छोड़ के आ जाती है, इसका यही है, छोड़ती ज़रूर है ये। तो मैं इधर आरू से पूछ रही थी, मैं कहा इतना रख दूँ? तो ये नहा लिए थे दोनों बच्चे और आरू ने अपनी यूनिफॉर्म खुद पहन ली थी। मैंने बोल दिया था, इसका ये होता है जब मम्मी होती है तो मैं बोलती रहती हूँ, मैं क्या खुद पहन सकती है तो इसको आलकस चढ़ जाता है तो मम्मी पहना देती है इसको कपड़े। और आज देख लो इसने ये सब मतलब शर्ट, स्कर्ट सब कुछ पहन ली। ये बस इससे ये है जो टाई वो नहीं लगती तो वो मैंने लगा दी है। आयु तो खैर अपने आप खुद ही रेडी हो जाता है सारा मतलब सारा कुछ अपने आप ही कर लेता है। तो इधर मैं सॉक्स पहना रही हूँ इनको और देखो दूध भी रख दिया मैंने इनका करके। जैसे सुबह गर्म हो रखा होता है ना तो मैं पानी में रख देती हूँ दूध, जल्दी ठंडा हो जाता है, सोचना नहीं पड़ता उसके लिए कि ये फिर जल्दबाजी में चिक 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 करते रहते हैं। तो इधर मैंने आरू को दे दिया दूध और इसका ये है, मैंने बताया था आपको, ये छोड़ती ज़रूर है, चाहे इसको कितना ही कम दे दो या आधी गिलास ही दे दो, उसमें से भी छोड़ देगी। तो मैंने कहा इसको ख़त्म कर, तो फिर लेके बैठी है दोबारा। तो जी अभी मैं लग रही हूँ नॉन स्टॉप बिल्कुल, और काम पे काम <laughs> एक्स्ट्रा याद आई जा रही हैं। तो सबसे पहले तो बच्चों को ही भेजना होता है, क्योंकि पौने सात बजे तक इनकी वैन आ जाती है। फिर अपना बाद में देखेंगे क्या करना है क्या नहीं। तो जमे वैसे मैं भी नहीं खाती, पापा जी नहीं खाते, मम्मी भी ले लेती है। मैं तो ना पापा जी खाते बिल्कुल भी, ना मैं खाती, तो हम तो ऐसे हैं। पापा जी तो खीर भी नहीं खाते, तो खीर तो खैर खा लेती हूँ मैं, पर जमे मैगी ये चाउमीन वगैरह मैं कुछ नहीं खाती। तो इधर हो गए हैं बच्चे रेडी, आरू कंघी करके आई है अंदर, और मुझे क्लच नहीं मिल रहा तो मैं क्लच के बिना परेशान हो रही हूँ। ये चल दी है आरू और ये दूध देने जा रही हैं डेयरी में। तो बच्चों की आ गई है वैन, ये देखो अभी इनकी आगे निकल गई है, दूसरे स्कूल की है तो वो मोड़ के लाते हैं। तो जी इधर आ गई हूँ मैं बच्चों को छोड़ के, मैं आ गई हूँ फिर ये कपड़े वपड़े लेके, क्योंकि नीचे फैले पड़े थे, अच्छा नहीं लग रहा था। और मौसम का आजकल ऐसा ही है, पता नहीं चलता कब मैंने बारिश आ जाए <laughs> कब मैं। तो इधर लेके आ गई हूँ मैं। और अभी नाश्ता वास्ता कुछ नहीं है, क्योंकि मैं सोच रही हूँ मैं कि चाय फिर बार बार बनानी पड़ेगी। तो मम्मी और बोल रहे थे जैसे कि जल्दी आ जाएंगे, तो मैं क्या चाय एक बार ही बना लूँगी और इनके लिए दूध में पत्ती लगानी है।
क्योंकि हो रहा है जाड़ में गड़बड़ <laughs> चल रही है आजकल। तो दूध तो पीते नहीं, सुबह को भी शाम को भी दूध में पत्ती लगा देती हूँ, वही पी लेते हैं। तो जी बस इधर फैला रही हूँ मैं कपड़े। और देखो रात में शाम के टाइम धो दिए थे मैंने, काफ़ी सारे कपड़े थे तो धुल ही गए थे और आलकस कर जाती तो बस ये पड़े ही रहते। <laughs> ये तो है नहीं वॉशिंग मशीन लगा दी और काम करते रहे दूसरा काम और कपड़े भी धुल गए। तो बस ऐसा ही होता है, आदत पड़ जाती है एक तो जैसे हाथ से धोने की तो पता होता है कि हाथ से धोने हैं तो धोने ही धोने हैं तो धो लो फटाफट। तो मैंने धो दिए थे। और ये कुत्ता है जो ये इधर छतों छतों पे कुछ जाके पता नहीं कहाँ कहाँ जाता है और इसको कितना ही भगा लो, जैसे एकदम से आ जाता है ऊपर और इधर पोटी भी करके गिर देता है कई बार तो। तो इधर जैसे रात को हम उठ के गए थे तो सारे कपड़े ऐसे ही मतलब फोल्ड करके आपस में तो ऐसे ही रख दिए थे मैंने। तो अभी लाई हूँ इनको निकाल के, इनको फोल्ड करके तब मैं इसको अंदर रखूँगी और फिर देखते हैं नीचे जाके। नीचे का तो खैर पड़ा ही है सारा, हल्ला फैला सब ऐसे ही पड़ा है। तो इधर मम्मी और भी आ गए थे, पापा जी और भी आ गए थे, पौने आठ बज गए हैं। तो मैंने इनको दे दिया है नाश्ता और अपने लिए भी रोटी बनाई है मैं।
और जी हो गया नाश्ता वास्ता और काम धाम सारा ऐसे ही पड़ा। और मम्मी और आए थे खेत में चले गए नाश्ता करके, घास वास लेके आएँगे। तो बस आज का व्लॉग यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब और प्लीज़ कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो जी खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.